आज की वीडियो में हम एक इंट्रेस्टिंग एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं एलोवेरा प्लांट को जो है वो हम आलू में ग्रो करने जा रहे हैं एक नॉर्मल साइज का आलू लें आप इस तरह का आलू के दरम्यान में सुराख कर लें सुराव जो है वो एक साइड से दूसरी साइड में की तरफ करें सुराव करने के बाद अलोवेरा को अलो में लगा दें आहस्ता से यह ध्यान रखें कि इसकी रूड्स जो है वो टूटने ना पाएं बहुत आहस्ता से इसको और यह जो बचा हुआ ठाप काटने से यह जो बचा था इससे जड़ाए वो इसकी साइड को पैक कर दें इस तरह से इच्छे से पैक कर दें इसको आलो में लगाने से अलोवेरा के लिए एक नेश्रल फरिडिलाइजर त्यार होता है जो आलो के डिकंपोज होने से रिलीज हो होता है और आलो में आपको बता है कि जैसे स्टार्क होता है और स्टार्क अलोवेरा को फास्ट ग्रोग करने में मदद करता है जिस पॉर्ट में लगाना हो इस पॉर्ट में मट्टी फिल कर लें इस तरह से और यह आलो जो है इसको आप इस तरह से दर्मयान में रखने और स अश्राइग प्रशेंग अश्राइग और फोड़ी अमाउंट जो है इसमें मेंगेनेज की होती है और इसे आप इसे आप में पश्चेड में रखना है जहा है एक दो घंटे की से धूप मिलती है